तो स्वागत है आपका डार्विन जस्टिस के चौथे चैप्टर में जिसका शीर्षक है चीकोटी और इमली लेखक है रवीन कुमार तो आईए कहानी की ओर बढ़ते हैं जब सपने अधूरे रह गए तो आईए ने फिर से नींद को बुलाने की पूरी कोशिश की कि चलता हुआ चल्चितर जहां से रुख गया था फिर से चल पड़े पर ऐसा कब हुआ है जो आईए के साथ होता कुछ देर तक प्रियास करने के बाद जब उसे नींद नहीं आई तो अनय बिस्तर से उठा लेकिन उठते समय ध्यान पैंट के उस हिस्से पर गया जो स्खलित स्पर्म के कारण चिपचिपा हो गया था उसके मन में यह भी खयाल आया कि मा देख ली तो क्या सोचेगी बिस्तर से उठते ही वो कमर पर गमशा लपेट कर पैंट धोने खारी कुए पर चला गया आज उसके हिस्से में यहां तिरिक्त कारे आया था कि उसे अपने खाकी रंग का हाफ पैंट खुद ही धोना पड़ रहा था जब अने खारी कुए पर अपना पैंट धो रहा था तब उसके दिमाग में एक अजीब सा विचार पन पा था शायद ऐसे ही कोई विचार किसी आदी मानव के मस्तिष्क में कुल बुलाये होंगे और इनसान जंगल से निकल कर आज मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में रहने लगा चांद तक हो आया और इसके आगे की यात्रा के लिए तयारी कर रहा है सोचना इस ब्रह्मांड में इनसान के मस्तिष्क का सबसे दुलब गुण है इस सोचने की शक्ती की वज़ा से इनसान जहां था आज वहां से बहुत आगे निकलाया है हो सकता है सोचने की शक्ती का विकास और जीवों में भी हो पर शायद ही कोई जीव इतना कल्पना शीड हो जितना इस ब्रह्मांड में मनुशे आप अन्य को देखिए कि जब वह स्पर्म के दाग वाले पैंट को धो रहा था तब क्या सोच रहा था यह बात उसने उसी दिन रास्ते में बताई थी जब हम साथ साथ भुगोल का पेपर देने स्कूल जा रहे थे रात में जो खत लिखा गया था मुझे दिखाया सपने में क्या हुआ वह सब बताया और बात की खारी कुए पर पैंट से स्पर्म के दाग को साफ करते वक्त उसके दिमाग में क्या विचार आया था आप सुनकर हसेंगे लेकिन हसिये मत यही वह सबसे दुलब गुन है जो शायद जानवरों में नहीं है और अगर है तो शायद इनसानों को इसकी भरक नहीं है आनय ने सोचा था कि मैट्रिक पास करने के बाद वह विज्ञान पढ़ेगा और एक ऐसी मशीन बनाएगा जो टूट गए सपनों को फिर से वहीं से शुरू करेगी जहांसे नीद खुल जाने के कारण सपने अधूरे रह गया थे वह चाहता था कि ऐसे सपने जब अधूरे अब अधूरे ना रहे वह इन सपनों को उनके चरम तक ले जाना चाहता था एक सपना जो एक फिल्म की तरह चल रहा था अचानक तूट गया था वह चूने से आगे नहीं बढ़ सका कि उसके बाद क्या था वह इस रहस्य से एक दिन परदा हटा देगा मैं अनय का इंतिजार मंदिर के पास उस पोपली तमोलन के दुकान पर करता हूँ जिसे मालूम है कि कौन कौन मंदिर के तलाब में नहाने से पहले पानी के अंदर अपनी टोटी से तलाब में पानी छोड़ता है याद आया ना तमोलन के बारे में हाँ वही पोपली तमोलन जो इसी कारण तलाब का जल माता को नहीं चड़ाती है हमें से जो कोई भी पहले तमोलन के दुकान पर पहुंशता है वह वहीं दूसरे का इंतिजार करता है मैं अक्सर वहाँ आने से पहले पहुंशता हूँ उसका कारण है वह दुबली पतली सूखी लड़की जिसके बारे में आने का ख्याल था कि सपाट च्छातियों के कारण कुदरत ने अभी उसके मस्तिष्क में कोई भाव नहीं उभे रहे है वहीं से गुजर कर स्कूल जाती थी मैं पहले कह चुका हूँ कि मैं उस पर लाइन मारता हूँ मगर उसकी तरफ से कभी कोई सिगनल नहीं मिला फिर भी समय बचाकर उसके आगे पीछे कर लेता हूँ पर उसे इस बात की ख़वर नहीं है क्योंकि उसके आगे पीछे करने वाले कई लोग है वह कितनों का ख्याल लखेगी या सोचकर मैं भी सिर्फ लाइन मारता हूँ इसके अलावा भी कभी कभी दूसरे और कम खूबसूरत विकल्पों पर भी विचार कर लेता हूँ कोई और लड़की किसी वज़ा से मुझे देख कर मुस्कुराती है तो मैं भी मुस्कुरा लेता हूँ या किसी को देख कर यू ही मुस्कुरा लेता हूँ कि शायद वो भी मुस्कुरा दे मेरे दिल के दरवाजे पर कोई दस्तक नहीं है चाहता हूँ कि दस्तक हो पर चाहने से क्या होता है जब अनय तमोलन की दुकान पर आया तब तक छुहाडे की तरह सुखी लड़की तमोलन की दुकान को क्रॉस कर गई थी मैंने देखा उसे उसने भी देखा होगा शायद क्योंकि लड़कियों के पास देखने के लिए कई आख आखें ही नहीं कई तरीके भी होता है पर मुझे ऐसा नहीं लगा कि उसने मेरी तरफ नजर भी उठाई थी अनय ने आते ही चश्मिष के लिए रात में लिखा पत्र मुझे दिखाया मैंने देखा और कहा ठीक है हम दोनों साथ साथ स्कूल के लिए पैदल चल रहे थे खत में एक जगा एक लाइन को इस तरह से काटा गया था कि चाहकर भी कोई उस लाइन के एक भी शब्द को पढ़ नहीं पाता मैंने कहा ऐसा क्यूं किया तब तक चलते हुए हम उस इमली के पेड़ के पास आ रहे थे जिस पर भूत होने का शक माखनपुर के सभी ग्रामवासियों को थे आने ने कहा कि सुबा उठने के बाद जब भाखत को फिर से पढ़ रहा था तब उसे यह लाइन पढ़कर बेवकूफ जैसा मैंसूश हुआ क्या लिखा था इसमें यह कहते हुए मैंने रास्ते पर पढ़ा एक पत्थर उठा कर इमली के पेड़ पर चला दिया संयोग देखिए इमली के तीन लंबे लंबे बूटे पेड़ से गिर गए तीन में से एक थोड़ा छिल गया था इमली कच्ची थी गिरी इमली को उठाते हुए अने बोला तुम्हारे बिना जिन्दा नहीं रह पाऊँगा मैंने कहा फीक ही तो था इस पर अने कुछ नहीं बोला इमली उठा कर एक मुझे दिया एक अपने पैंट की जेब में रखा और जो इमली पत्थर लगने से छिल गई थी उसके उस हिस्से को तोड़ कर फेंक दिया और बाकी बचे हिस्से के दो टुकड़े करके आधा मुझे दिया और आधा खुद लिया उसके द्वारा इमली के दो टुकड़े करने से पहले ही मेरे मूँ से पानी आ गया था हाथ में आते ही हमने इमली चकी और दोनों ने एक साथ अपनी अपनी आखे मीच ली इमली बहुत खटी थी फिर भी हमने फेकी नहीं हाला कि तब वह अपने सपने और पैंट धोते समय जो विचार उसके मन में पनपा था उसके बारे में बता रहा था खत का वो हिस्सा जहां एक लाइन को काट दिया गया था और उसे इस तरह मिटाया गया था कि चाह कर भी उसे उसके एक अक्षर को भी नहीं पढ़ सकता ध्यान खीच रहा था जैसे ही खत किसी के हाथ में आता ध्यान सीधा उस कटे लाइन पर ही जाता है लेकिन अब समय भी नहीं था कि दूसरा खत लिखा जाए हम स्कूल की और चलते जा रहे थे इमली चखते और आखें मीचते जा रहे थे तभी मैंने अने से कहा चश्मिस का कलम कहा है उसने अपनी पैंट की जेब से कलम निकाल कर मेरे हाथ में दे दी जब हम स्कूल की और जा रहे थे तब मुझे लगा कि अने कुछ और सोच रहा है मुझे लगा कि हो सकता है कल उसे भुगोल पढ़ने का टाइम नहीं मिला हो इसलिए चिंतित है मैं यह सोच ही रहा था कि उसने लिखे खत के दो टुकड़े किये फिर चार किया फिर आठ फिर सोलह और बतिस करने के बाद उसे हवा में उड़ा दिया मैं आस्चर से देखता रह गया कुछ टुकड़े आसमान से मेरे उपर भी गिरे कुछ अनय के उपर क्या हो गया है तुम्हे यह पूछने पर उसने कहा था कुछ नहीं इतना कहकर मुस्कुराया पागल हो गया हो क्या इतनी मेहनत से खत लिखा और जब देने की बारी आई तो फड़ दिये मेरी बात सुनकर वह मुस्कुराता रहा तब मैंने कहा साले अब दात निपूरेगा और निपूरते ही रहना अब मुझे चश्मिस के किस्से मत सुनाना हम स्कूल पहुँचने ही वाले थे चश्मिस का कलम मेरे हाथ में था अन्य को दे दिया लेकिन उसके बाद उसने जो कुछ भी कहा मैं उसे यहां अपने शब्दों में रख रहा हूँ उसके दिमाग में एक विचार कौन रहा था कि नोक जोक मुस्कुराना आखों के इशारे ये सब तो ठीक है मगर कम से कम एक बार I love you कहने के बाद खत देते तो ज़्यादा अच्छा होता ना तो अन्य ने I love you कहा था और नहीं चश्मिस ने फिर अचानक लव लेटर वो कैसे दे दे उसके मन का सबसे बड़ा प्रश्ण था बुरा मान गई तो इसके इस तो पर मैंने कहा कि वह बुरा मान ही नहीं ज़क्ते उसने कहा कि यह तुम्हारा confidence है लेकिन यदि बुरा मान गई तो मिट्टी पलीद हो जाएगी नरेश सर के हाथ में रहने वाली खूबसूरत सी पतली छड़ी का भै उसके मन में था जो हवा में लहराते हुए हवा को सबसब काटती थी इस भै के अलावा उसके मन में यह भै और था दो सालों से चला आ रहा अद्रिश्य लगाओ जो लगभग चश्मिश के मन में भी था यदि खत उसे मंजूर नहीं हुआ तो यह सारा भ्रम एक जटके में खत्म हो जाएगा अगर उसे खत मंजूर नहीं हुआ तो उसके तुरंत बाद उससे आखें मिलाना मेरे लिए संभब नहीं रह जाएगा एक कागज के टुकडे उस पर लिखे चंद शब्द दो वर्षों के खुबसूरत एहसास को चंद मिनिटों में खत्म कर देंगे अभी यह गलत फहमी तो है मेरे पास कि शायद वो मुझे प्यार करती है स्कूल पहुँचने से पहले स्कूल में घुसने से पहले मैंने उससे कहा साले आज तो उसका कलम भी लोटा देगा अपने उपर किये जा रहे तंज पर मुस्कुराया उसके समझने के बाद मुझे भी मुस्कुरा ना पड़ा कलम उसके पैंट की जेब में था सोचिएगा उस बाल मस्तिश्ट के बारे में जो चश्मिश को बेपना मुहबत करता है या कहिए कि करता था जो इस बात से डरता था कि इंकार कर दी तो कम से कम अभी एक भरम तो है कि वह मुझे प्यार से घूरती है उसके मस्तिश्क में एक ख्याल और था जो बहुत ज़ादा तो नहीं पर था कि लड़की को प्रेम पत्र देना गंदा काम है अभी हम छोटे बच्चे हैं लोग कहते हैं लड़कियों को नहीं छेड़ना चाहिए जब यह बात माखन पूर पहुँचेगी कि मैंने चश्मिश को प्रेम पत्र दिया है तो गाओं के लोग क्या सोचेगे कलम के खो जाने के कई कारण हो सकते हैं लेकिन एक बार यदि चश्मिश पत्र नरेश्चर के हाथ में थमा दी तो फिर कोई बहारा नहीं चलेगा क्या प्रेम इतना डरपोक इतना सतर्क इतना समझदार हो सकता है हाई कच्ची उम्र का प्रेम ऐसा ही होता है क्या कच्ची उम्र का प्रेम ऐसा होता है क्या उम्र के इस पड़ाव पर प्रेम छोटी सी नदी में अचानक आए बाढ़ की तरह है जो जल्दी से जल्दी शंतुलन चाहता है वो अपने बहाव के रास्ते में आने वाले किसी भी अवरोध हुकर किंतु परंतु नहीं सोचता है अनय ने पत्र लिखकर फार डाला था इसे आप किस संदर्व में देखते हैं मुझे नहीं मालू मैं सिर्फ यह सोच रहा हूँ कि कच्चे उम्र का प्रेम या अकर्शन सामाजिक संरचना के हिस्से में शामिल भै से डरता है क्या हम दोनों क्लास में घंटी लगने के बाद घुजे थे परिक्षा भवन में हमारी जगा फिक्स थी हम अपनी सीट पर बैठे चश्मिष पारदर्शी चश्मा पहने अनय के पीछे वाली सीट पर पहले से बैठी थी उसके चश्मे के फ्रेम के दोनों किनारों से बांधा काला धागा उसके गर्दन से जूल रहा था थोड़ा चश्मिष का जिक्र कर देता हूँ थोड़ा अपने दिमाग को उस पर भी खर्ज कर लिजे कि वो दिखने में कैसी थे चश्मिष का रंग एकदम गोरा था मिलकी वाइट नाक थोड़ा पठार सा न बहुत छोटी न बहुत बड़ी आखें होट का रंग गुलाबी है होट न पतला है न मोटा है चेहरा थोड़ा चोड़ाई लिए है कद उतना ही कि जितने से आप किसी को ठिंगने की श्रेनी में नहीं रख सकते है और उसके सीने पर कुदरत का इशारा कि वह अपने उम्र से के उस मोड़ पें पहुँच चुकी है जहां से उसे अनय से बाते करना उसे देखना अच्छा लगता है यही चश्मिश अनय को देखती है देखकर मुश्कुराती है और अनय इसी चश्मिश को प्यार करता है हाँ, एक बात बताना भूल गया चश्मिश के बाल बलंट स्टाइल में थे जो कान से थोड़ा नीचे तक जूलते थे वह कानों में इयरिंग पहनती थी और तब नाक में नोजपिन भी पहन कर स्कूल आया करती थी इस कहानी में चश्मिश मार दी गई मैं सोचता हूँ कि यदि अन्य इस धर्ती पर नहीं आता किसी से प्यार करने की इतनी बड़ी सजा बेवजा मिल गई थी उसे फिर सोचता हूँ कि यदि चश्मिश पैदा ही नहीं होती तो शायद अन्य भी अब तक जिन्दा रहता या सोचता हूँ कि अगर चश्मिश के पिताजी जिन्दा रहते तो चश्मिस कनक उच्छे विद्याले में आती ही नहीं और दोनों मिलते ही नहीं एक कहानी के बनने में सोचिये तो कई मोड हैं कई सयोग हैं और नहीं सोचिये तो कुछ नहीं सिर्फ एक कहानी है जिसे लिख दिया और लोगों ने पढ़ लिया बात खत्म यह पहले की बात यह पहले भी बता चुका हूँ कि यदि चश्मिश के पिता जी जीवित रहते तो चश्मिश इस सुविदा विहीन स्कूल का मूँ नहीं देखती इनसान को इस धर्ती पर भेजने से पहले शायद उसके जीवन की लकीरें खीच दी जाती है और फिर इनसान को उस लकीर के अंतिम छोर तक पहुँचने के लिए कुदरत धीरे धीरे परिस्थितियां बनाती रहती है इस धर्ती पर जीवों का आना और जाना कुदरत के किसी कारिक्रम का हिस्सा है आप कह सकते हैं अनय का चश्मिश से मिलना महज संयोग था आप कह सकते हैं चश्मिश का पुष्पा विद्या ले जाना भी संयोग मात्र था आप कह सकते हैं चश्मिश का पैदा होना संयोग मात्र था पहले से निर्धारित कुछ भी नहीं था तो ज़रा चश्मिश के पैदा होने की कहानी सुन लिजे फिर आप इसे सयोग मानने के लिए स्वतंत रहें लड़के के चक्कर में चार लड़की पैदा हो जाने के बाद चश्मिश के पिता जी ने लड़के का मुहत्याग कर मन ही मन फैमिली प्लैनिंग का निर्णे ले लिया था अपने इस निर्णे से वे पत्नी को अवगत करा चुके थे पत्नी फैमिली प्लैनिंग के पक्ष में नहीं थी पता नहीं पत्नी के मन में यह भ्रम कहां से आटपका था कि फैमिली प्लैनिंग कराने के बाद मर्द या औरत कमजोड हो जाते है इस चक्कर में ना तो वा खुद फैमिली प्लैनिंग करवा रही थी और ना अपने पती को करवाने दे रही थी चश्मिश के पिता जी यह भी सोचते थे यह समझते थे कि लड़के या लड़की का पैदा होना ना उनके हाथ में है ना उनकी बीवी के हाथ में यह संयोग मात रही और फैमिली प्लैनिंग के बाद कमजोडी वाली बात को वे नकारते थे अपनी पत्नी को इस बारे में कई बार समझा भी चुके थे पर उनकी पत्नी इस मामले में उनकी एक भी नहीं सुनती थे पत्नी के मन में यह लालस था कि वन्ष बेटे से चलता है बेटी से परायों का वन्ष चलता है वह एक बेटा चाहती थी तब चश्मिश के पिता जी मन ही मन यह प्लानिंग कर चुके थे कि जैसे ही बीवी माई के जाएगी एक दिन चुप चाप अपनी नस्बंदी करवा लेगा एक बार नस्बंदी हो जाने के बाद जो हो हला होना है होता रहेगा लेकिन तब तक क्या किया जाए? लेकिन तब तक क्या किया जाए? इस सोच में उन्हें पत्नी को कॉंट्रासेप्टिव देने के लिए मजबूर किया वे जानते थे कि यदि पत्नी को यह पता चल गया कि वे गर्व निरोधक गोलियां हैं तो वह इन गोलियों को हाथ तक नहीं लगाएगी उन्होंने अपनी पत्नी से कहा था कि इसे खाने से पुत्र होने की संभावना बढ़ जाती है यह लगभग 1973 की बात है जब पूरे भारत में कुल शादी शुदा जोड़ों में से 12-13% महिला ही कॉंट्रासेप्टिव का प्रयोग करती होंगी लेकिन यह राज उनकी पत्नी से बहुत दिनों तक छुपा नहीं रह सका उनकी छोटी ननद जिसकी कुछ दिनों पहले ही शादी हुई थी जब ससुराल से आई तो घर में मालाडी की एक खाली स्ट्रिप उसे भावी के कमरे को बहारते वक्त मेले ननद को पता था कि भावी पुत्र प्राप्ती के लिए कोई गोली खा रही है लेकिन जब यह स्ट्रिप उनके कमरे में देखी तो पूछ बैटी भावी ये कौन खाता है भावी बोली मैं ननद के चेहरे पर विश्मे की लकी ने देख कर भावी फिर बोली क्यों क्या हुआ इसी को खाने से बेटा पैदा होने का चांस बढ़ता है ननद को भावजाई के अनपढ होने का अफसोस हुआ उसे अफसोस हुआ कि एक पुरुष अपनी पत्नी को विश्वास में लेने के बजाए उसे किस तरह का धोखा दे रहा है कोई अनपढ है तो उसकी भावनाओं को या भावनाओं से ऐसे मत खेलिये क्या बीचता है उस इंसान पर जब उसे अपने अनपढ होने का सही एसास होता है कि कोई उसे इसलिए ठग रहा है कि वह अनपढ है और ननद जब मायके से ससुराल जाने लगी तो जाने से पहले सारी पोल पट्टी खोल गई कि भाईया आपके साथ क्या कर रहे है इस दवाई को मत खाईये इससे तो बच्चा गर्व में ठहरता ही नहीं पत्नी चाहती तो पती को धोखा दे सकती थी चुपचाप रहती गोलिया नहीं खाती लेकिन स्वाभिमानी औरत इस बात को आसानी से हजम नहीं कर सकती है स्वाभिमानी का अनपढ और गमार होने होने या ना होने से कोई सम्बद नहीं हाँ यह हो सकता है कि सिक्षा इसे थोड़ा और परिश्कृत कर दे लेकिन मोटा मोटी वह इनसान के अंदर का इनबिल्ट केरेक्टर है दो तीन दिनों तक पत्नी पती में खूब ठनी पती माफी मांगना मांगता रहा स्वाभिमानी औरत ने एक न सुनी उसने पती को अपनी गलती का हैसास तो हुआ पर पती को किसी भी हाल में अब बच्चा नहीं चाहिए था तो नहीं चाहिए था चाहे कुछ भी हो जाए और तब पत्नी या फैसला ली कि यदि आपकी जिद यही है तो फैमिली प्लैनिंग मैं करवाओंगी जो भी होगा मेरे साथ होगा चश्मिष के पिता जी अब सपने में भी पत्नी से यह कहने की हिम्मत नहीं कर पा रहे थे कि जब तक ट्यूबक्टोमी नहीं हो जाता तब तक कॉंट्रासेप्टिव यूज करो फिर उन्होंने ही कॉंडेम यूज करना का निर्ण लिया याध है ना चश्मिष अभी धर्ती पर नहीं आई है देखिए उसका आगमन कैसे होता याध है ना चश्मिष अभी धर्ती पर नहीं आई है देखिए उसका आगमन कैसे होता भारत में 1963 में सरकार ने व्रिहत पैमाने पर कॉंडूम के वितरन का निर्णे लिया जिसे कामराज नाम से बजार में लाया गया उस समय कॉंग्रेस के राष्ट्रिय अध्यक्ष के एक कामराज थे और कॉंग्रेस सत्ता में थी पता नहीं सरकारी तंत्र में बैठे लोगों के दिमाग में क्या खिचड़ी पकी की कामराज का नाम बदल कर निरोध रख दिया तब हिंदुस्तान लेटेक्स लिमिटेड इसका उत्पादन करती थी 1974 के प्रथम महीने में इस कंपनी ने एक ग्राहक चश्मिष के पिता जी भी बने तब भारत में गिने चुने लोग कॉंडम का इस्तमाल करते हैं आप सवाल कर सकते हैं कि चश्मिष के पिता जी इसके ग्राहक बने ये बात मुझे कैसे पता चले तो मैं बता दूँ कि जब मैंने इस कहानी को लिखने का निर्णे लिया तो इसके लिए कई लोगों से मिला उसमें से कुछ चश्मिष के परिवार के सदस्य भी थे जिनके कतनों के अनुसार के आधार पर मैं एक निश्कर्स पर पहुँचा और तब उसके जन्म की तारीक से नौ महीने पीछे गया जहां मौझूद कई साक्ष कई बातों की ओर इशारा कर रहे थे फिर कई लोग जो इन दोनों के रिस्तिदार हैं करीबी हैं उनसे पूछने पर वे टुकड़े टुकड़े में कुछ न कुछ नया बताते रहे फिर इन टुकडों के बीच सामानजस्य स्थापित करने पर एक वाक्य बना फिर एक पैराग्राफ बना फिर कई पेराग्राफ बने एक पेज बना एक चैप्टर बना और तब एक कहानी बनी और तब इस कहानी में या कॉंडोम आया बात जून 1974 की है चश्मिश के पिदा जी हिंदुस्तान लेटेक्स लिमिटेड कमपनी के ग्राहक बन चुके थे पटना में जैप्रकाश नरायन की एक सभा में उन्हें जाना था यह वही सभा थी जहां से जैप्रकाश नरायन ने संपून क्रांती का नारा दिया था जिस सुबह उन्हें निकलना था उस रात हिंदुस्तान लेटेक्स लिमिटेड कमपनी का निरोध फट गया वे बायोलोजी के छात्र थे मुगलियों पर दिन जोड़े मासिक धर्म का तेरहवा दिन कंसीव करने की प्रबल संभावना बात जून 1974 की है चश्मिश के पिता जी हिंदुस्तान लेटेक्स लिमिटेड कमपनी के ग्राहक बन चुके थे पटना में जेपरकाश नरायन की एक सभा में उन्हें जाना था यह वही सभा थी जहां से जेपरकाश नरायन ने संपूर्ण क्रांटी का नारा दिया था जिस सुबह उन्हें निकलना था उस रात हिंदुस्तान लेटेक्स लिमिटेड कमपनी का निरोध फट गया वे बायोलोजी के छात्र थे उगलियों पर दिन जोड़े मासिक धर्म का तेरहवा दिन कंसीव करने की प्रबल संभावना मन की बात पत्नी से जाहिर की संभव है की पत्नी बोली औलाद भागवान की देन है हम या आप इसे रोक नहीं सकते हैं हमारे नसीव में जिसका आना लिखा है वह आ कर रहेगा चाहे आप मुझे दवाई दें या आप यह फूकना इस्तिमाल करें चाहे आप मुझे दवाई दें या आप यह फूकना इस्तिमाल करें चश्मिष की मा निरोध को फूकना मतलब बैलून कहा करती थी फटे हुए निरोध ने इस धर्ती पर एक नए जीवन के आगमन की संभावना को बढ़ा दिया था लोग कहते हैं कि चश्मिष के पिता जी संपून क्रांती की शुरुवात में जैप्रकास नरायन के साथ रहे मैंने जेपी आंदोलन के कई नेताओं से चश्मिष के पिता जी के नाम का जिक्र किया तो किसी ने भी उनके नाम का परहामी नहीं भरी उनका कहना था कि उस वक्त इंदरा गांधी कहर ढ़ा रही थी तो लोक तंत्र को बचाने के लिए कई नामी हस्तियों के साथ कई अनाम लोग भी जेपी या अंदोलन में कुद पड़े हो सकता है जिसे आप ढूंड रहे हैं वा भी उस अनाम भीड का हिस्सा हो एक महीने बाद स्थिती और बिगड गई जब रेलवे हर्ताल पर चली गई देश और अस्त व्यस्त हो गया उस समय रामधारी सिंग दिनकर की एक कविता लोगों की जुवान पर खूब चड़ी चश्मिश के पिता जी भी उससे गुर्भुनाते थे उस समय रामधारी सिंग दिनकर की एक कविता लोगों की जुवान पर खूब चड़ी चश्मिश के पिता जी भी उससे गुर्भुनाते थे सिंगासन खाली करो की जनता आती है वे संभावना जटा कर सुबह पटना चले गए और जैसे की लोगों ने कहा कि वे जेपी के साथ घूमते रहे और जब पूरे दो महीने बाद वापस घर लोटे तो पता चला कि उनकी जोली में पांचवी संतान आने वाली है अब आने वाला है तो बेटे की चाहत मन के किसी कोने में फिर से फूट पड़ी मगर चाहने से क्या होता है अगर उनके चाहने से लड़का पैदा हो जाता तो इतिहास के पन्ने में दर्ज कुछ नरसंगहार शायद नहीं होता है क्योंकि अनय और चश्मिस की मौत के बाद मामला और भड़का इतना कि छोटे छोटे बच्चे तक कोई यह कहते हुए गोली मार दी गई कि बड़ा होकर नकसल बनेगा फरवरी के दूसरे सब्ता में चश्मिस धर्ती पर आ गई थोड़ी देर के लिए पती पत्नी का चेहरा उदास जरूर हुआ लेकिन चश्मिस की मा उलाद को ईश्वर की देन मानती थी तो जिसे भगवान ने इस धर्ती पर भेजा हो उसके साथ इंसान भेदभाव कैसे कर सकता है लड़का क्या और लड़की क्या फिर भी वह यह मानती थी कि बेटी से पराय घर का वंश चलता है अपना वंश तो बेटे से चलता है यदि हिंदुस्तान लेटेक्स लिमिटेट का वह निरोध नहीं फटता तो आज 24 अक्टूबर 1990 को चश्मिस अनय के ठीक पीछे बैटकर भूगोल का पेपर कैसे लिख रही होती प्रकृती बिहार के इतिहास के पन्नों में आने वाले जख्म के लिए कच्ची सामगरी उपलब्द करा चुकी थी तो इस अंक में आज के लिए इतना ही मिलते हैं फिर दूसरे अंक में अब तक के लिए धन्यवाद झाले झाले जाओ प्राओ के लिए प्राओ के लिए दुटे अंक में आने को इस अंक में के लिए भी मिलते हैं